नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर जितेंद्र पांडे है, और आज की लेक्चर में हम चर्चा करेंगे स्ट्रक्चर्स की अब तक हम जिन डेटा टाइप्स के साथ काम कर रहे हैं, उन में से अधिकांच, इंटीजर, फ्लोटिंग पॉइंट या करेक्टर टाइप की सिंगल वेली को रिप्रेजेंट करते हैं स्ट्रिंग इस से इसमाइने में अलग है कि वे छोटे पीसिस करेक्टर से बने होते हैं, इस प्रकार स्ट्रिंग्स कंपाउंड टाइप का एक उधारन हैं हम जो ऑपरेशन परफर्म कर रहे हैं, उनके आधार पर हम एक कंपाउंड टाइप को सिंगल अबजेक्ट बान सकते हैं या हम इसको पार्ट्स या मेंबर वेरिबल्स के रूप में एक्सेस कर सकते हैं यह ambiguity बहुत उपयोगी है, अपने स्वयम की compound values को बनाने में सक्षम होना भी उपयोगी है C, ऐसा करने के लिए एक mechanism प्रदान करता है structures, compound structure के सरण उधारन के रूप में mathematical point के concept पर विचार करें एक level पर एक point दो numbers हैं, जिनने हम coordinates कहते हैं, जिसे हम collectively एक single object मानते हैं mathematical notation में point अक्सर parenthesis में लिखे जाते हैं, जिन में comma coordinates को separate करता है उधारन के लिए 0,0 origin को indicate करता है और x,y origin के right में x unit की दूरी और origin से y unit उपर की तरफ एक point को represent करता है C में एक point को दो doubles की मदट से represent किया जा सकता है अब प्रश्ण यह उठता है, इन दो values को एक compound object या structure में कैसे group किया जाए इसका उत्तर है, यह code जो screen पर दर्शाया गया है structure की definition किसी भी function definition के बाहर दिखाई देती है आम तोर पर program की शुरुआत में include statements के बाद जो definition indicate करती है कि इस structure में दो elements है, जिसका नाम x और y है इन elements को members या field of a structure कहा जाता है structure definition की अंत में semicolon को ना लगाना एक सामानी error है इसको लगाने का हमेशा ध्यान रखे, एक बार जब आप एक नए structure को define कर लेते हैं तो आप screen पर दशाय गए तरीके से उस प्रकार के variable create कर सकते हैं इस code की पहली line एक conventional variable declaration है जिसमें blank को point t type का declare किया गया है अगली दो line structure के fields को initialize करती है यहां उपयोग किये जाने वाले dot notation को field selection operator कहा जाता है और यह structure fields को access करने के लिए अनुमती देता है इन assignments का result इस state diagram में दिखाया गया है हमेशा की तरह इस state diagram में variable blank का नाम box के बाहर दिखाय दे रहा है और इसकी value box के अंदर दिखाय दे रही है इस case में वह value दो named member variables के साथ एक compound object है आप एक member variable की values को उसी syntax का उपयोग करके पढ़ सकते हैं जिसे हम उसको write करने में इस्टमाल करते हैं expression blank.x का आर्थ है blank name वाले object पर जाएं और x की value प्राप्त करें इस case में हम उस value को x नाम के एक local variable को assign करते हैं ध्यान दें कि x नाम के local variable और x नाम के member variable की बीच में कोई conflict नहीं है dot notation का उदेश यह पहचानना है कि आप किस variable को इस past रूप से refer कर रहे हैं आप किसी भी c expression के हिस्से के रूप में dot notation का उपयोग कर सकते हैं इसलिए निमने लिखित code legal है इस code की पहली line 3,4 output करती है और दूसरी line 25 value को calculate करती है आई अब चर्चा करते हैं operations on structures की अधिकान operator जो हम अन्य types पर उपयोग करते हैं जैसे mathematical operator, comparison operator structure पर work नहीं करते हैं दूसरी ओर assignment operator structure के लिए काम करता है इसका उपयोग दो तरीकों से किया जा सकता है किसी structure के member variable को initialize करने के लिए या member variables को एक structure से दूसरे structure में copy करने के लिए initialization कुछ इस तरह से दिखेगा इसके गली braces में values एक एक करके structure के member variables में assign किये जाते हैं जो इस case में x को पहला value और y को दूसरी value assign होती है unfortunately इस syntax का उपयोग केवल initialization में किया जा सकता है assignment statement में नहीं तो इसके दृष्टिगर निमने लिखित code illegal है आपको आश्चरी हो सकता है कि यह perfectly reasonable statement illegal क्यों होना चाहिए आपको typecast जोड़कर assignment का type भी specify करना होगा इस परिवर्थन के बाद code काम करेगा एक structure को दूसरे को assign करना legal है उदहरन के लिए इस code को देखें इसका output है 3,4 आप सामन्दी तरीके से parameters के रूप में structure को पास कर सकते हैं उदहरन के लिए print point function एक point को एक argument के रूप में accept करता है और इसे statement format में output करता है यदि आप print point blank को call करते हैं तो इसका output 3.0,4.0 होगा दूसरे उदहरन के रूप में हम compute distance function जिसे हमने पिछले lecture में define किया था को फिर से लिख सकते हैं ताकि यह character doubles के बजाए दो points को parameters के रूप में accept करें जब आप एक structure को एक argument के रूप में पास करते हैं तो याद रखें कि argument और parameter same variable नहीं है इसके बजाए यह दो variables हैं एक caller और एक calling जिसमें value same है कम से कम शुरुवात में तो है ही उधारन के लिए जब हम print point function को call करते हैं तो इस stack diagram कुछ इस तरह से दिखेगा यदि print point function point के एक member variable को change करता है तो इसका blank पर कोई प्रभाव नहीं होगा बेशक print point function के पास इसके parameter को modify करने का कोई कारण नहीं है इसलिए दो functions के बीच your isolation appropriate है इस तरह कि parameter passing को pass by value कहा जाता है क्योंकि यह structure की value है जो function को pass हो जाती है एक alternative parameter passing mechanism जो C में उपलब्ध है उसे pass by reference कहा जाता है अब तक हम पहले से ही जानते हैं कि C reference के root में pointers का उप्योग करता है यह mechanism एक structure को एक procedure में pass करता है और इससे directly modify करना संभव बनाता है उधारण के लिए आप दो coordinates की swapping करके 45 degree line के around एक point को reflect कर सकते हैं reflect point function को लिखने के सबसे obvious लेकिन गलत तरीका कुछ इस प्रकार है यह quote काम नहीं करेगा क्योंकि हमारे दुआरा reflect point function में किये गए बदलावों का caller पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा इसके बजाए हमें specify करना होगा कि हम reference दुआरा parameter पास करना चाहते हैं हमारे function में अब एक structure pointer argument point D है जब हम एक pointer के माध्यम से structure member variable को access कर रहे हो तो हम field selector operator dot का अप्योग नहीं कर सकते इसके बजाए हम pointing to operator जिसे इस तरह से दर्शाया जाता है का अप्योग करने की आवशकता है जब हम function को call करते हैं तो हम structure variable में address of operator and को parameter ptr blank नाम के structure का एक reference है एक reference के लिए usual representation एक dot के साथ एक arrow है जो की point करता है कि reference किसको refer कर रहा है इस diagram में notice करने वाली महतकों बात यह है कि कोई भी changes जो की reflect function pointer के माध्यम से करता है वो blank को प्रभावित करेगा structure by reference को pass करना passing by value के तुला में अधिक versatile है क्योंकि कॉली structure को modify कर सकता है यह fast भी है क्योंकि system को पूरी structure को copy नहीं करना पड़ता वहीं दूसरी और यह कम सुरक्षित है क्योंकि इस बात का track रखना बहुत कठिन है कि कहां कहां modify हुआ है फिर भी C program में लगबग सभी structures में pass by reference ही इस्तमाल किया जाता है अजय को बाई दूसरी और UP लगज़ बाई रहाने क्या दूसरी एफ प्रूसरी और रड़ता है कर सकता है जासे बाई भी C program और दूसरी और